8.1.2 तंत्रिका कोशिका की सनरचना Structure of Nerve Cell अभिरंजक तक्नीक एवं सुक्ष्मदर्शी के विकास के बाद 1910 के दशक में इनकी सनरचना का इसपष्ट अवलोकन किया गया और पूर्ववर्ती विवरण की पुष्टी की गई तंत्रिकाओं की व्यवस्था और वृद्धी संबंधी शोध 1930 के दशक में इलेक्ट्रोन सुक्ष्मदर्शी के अविशकार के बाद आगे बढ़ा इनकी सनरचना के इसपष्ट अवलोकन से यह पाया गया की तंत्रिकाओं विविध प्रकार की होती है और यह तंत्रिका कोशिकाओं के गुच्छे से बनी होती है प्रत्येक तंत्रिका कोशिका में एक केंद्रक और कई माइटोकॉंडिया है इनमें अन्य कोशिका अंग भी पाय जाते है तंत्रिका कोशिका की विशेष्टा यह है कि इनकी कोशिका जिल्ली और कोशिका द्रव्य का विस्तार अनेक शाखित सनरचनाओं के रूप में होता है जिनें डेंड्रोइट ब्रांच्ट ट्रीलाइक कहते हैं इन में से कुछ लंबी विस्तारित सनरचनाओं को एक्जॉन, एक्जॉन, एक्जिस कहा जाता है यह शरीर के दुरस्थ भागों तक पहुँचती है कुछ एक्जॉन में वसा युक्त भित्ती पाई जाती है जिसे माइलिन भित्ती कहते हैं वेज्ञानिक श्वान ने अपने अध्यान में पाया कि माइलिन भित्ती कोशिकाओं की बनी होती है इसलिए इन कोशिकाओं को श्वान कोशिका नाम दिया गया क्या आप जानते हैं तंत्रिकाओं के विवरण के लिए वज्ञानिक कैमिलो गौलजी और रेमन कजाल को 1906 में नोबिल पुरुसकार मिला उनका विवरण 1850 के दशक में रॉबर्ट रिमाक द्वारा दिये गए विवरण जैसा ही था उन दिनों रिमाक का विवरण किसी ने नहीं माना था एक एक एकजौन पर मायलिन भित्ती की कोशिकाएं ऐसे लिप्टी होई होती हैं कि बीच बीच में निमीत रूप से कुछ रिक्तिस्थान रह जाते हैं चित्र में इनहें असे दर्शाया गया है माईलिन भित्ती से सूचनाओं के संचार को गती, एक्जॉन को सहारा और सुरक्षा एवं कई एक्जॉन का गुच्छा बनने में सहता मिलती है मस्तिश्क वब मेरु रज्जॉ से शुरू होने वाली तंत्रिका कोशिकाओं के एक्जॉन हमारे शरीर के अन्य भागों तक पहुँचते हैं आपको यह जानकर आश्चर होगा कि कुछ एक्जॉन इतने लंबे होते हैं कि वे हमारे मस्तिश्क या मेरु रज्जॉ से लेकर पैर की अंगुलियों के अंतिम छोर तक फैले होते हैं अतहा आपकी कुछ तंत्रिका कोशिकाओं आपकी लंबाई के बराबर हैं ऐसे लंबे एक्जॉन वाली तंत्रिका कोशिका का केंद्रक वाला सिरा कहां होगा मस्तिश्क या मेरु रज्जॉ की सुरक्षा के लिए हमारे शरीर में और कौन से अंग हैं तंत्रिकाओं के अलावा हमारे मस्तिश्क वा मेरू रज्जू में रक्त की नलिकाएं एवं तंत्रिकाओं को सुरक्षित रखने वाली कई अन्य कोशिकाओं भी पाई जाती हैं यह समस्त सनरचनाएं त्वची उतक से लिप्टी हुई होती है। इन पर भी अस्थियों से बने कवच, खोपड़ी और रीड की हड़ी के रूप में से मस्तिश्क वा मेरुरज्जु की तंत्रिकाएं सुरक्षित रहती हैं। सुचनाएं तंत्रिकाओं तथा तंत्रिका एवं मास्पेशियों के बीच के संपर्क के इस्थानों से होते हुए प्रसारित होती हैं। ऐसे संपर्क इस्थानों को साइनेफ्स कहा जाता है। गोर करने की बात यह है कि साइनेफ्स शब्द का अर्थ जुड़ा हुआ है पर वास्तों में दो तंत्रिकाओं और पेशी उत्तक में साइनेफ्स एक अंतराल है इससे सूचनाएं कुछ रसाइनों द्वारा प्रसारित होती है अब तक प्राप्त जानकारी के अनुसार सूचनाओं का आवागमन रसाइनिक और विद्धुतिय संकेतों के रूप में होता है तंत्रिकाओं एवं साइनेफ्स से सूचना का प्रसार एक अत्यंत जटिल प्रक्रिया है इसके बारे में आज भी शोध हो रहे हैं